अगर आप अपने चेहरे पे मलाई लगाने की सोच रहे हो तो ये कुछ चीज़ें अपनी मलाई में शामिल कर लीजिए। लोगे तो चेहरे की जो रौनक है वो दोगुनी हो जाएगी, इतना ज़्यादा ग्लो आएगा, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि मलाई में इतने कौन से ऐसे गुण हैं जिसे हम इस तरीके से use करके अपने चेहरे पे निखार ला सकते हैं। नमस्कार everyone, Sherag skin care YouTube channel में एक बार से फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो, जैसे कि गाइस आप समझ गए होंगे कि आज मैं आपके साथ मलाई से बना एक DIY face pack share करने वाली हूँ। मलाई एक ऐसी चीज़ है जो आपके दाग धब्बों को दूर करती है, सन टैन हो गई है उससे छुटकारा दिलाती है, चेहरे को निखारती है, एजिंग की समस्या है जैसे फाइन लाइन्स है, रिंकल्स है, उसको दूर करती है, बेजान त्वचा में, रूखी त्वचा में जान लेके आती है, जिससे आपका चेहरा जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, मुलायम और शाइनिंग, ग्लोइंग नज़र आता है। तो चलिए गाइस सीख लेते हैं इस मलाई से बने face glowing DIY face pack को कैसे बनाना है। तो आपको एक बाउल में कलेक्ट करनी है फ्रेश मलाई। दूध को जब हम बॉईल करते हैं उसके ऊपर जो मलाई आती है वो मलाई आपको एक चम्मच कलेक्ट करना है, अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है, लम्स नहीं रहने चाहिए। तो इसमें हम ऐड करेंगे एक से आधा चम्मच नींबू का रस। तो नींबू का रस भी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, ये आपके डीपली पोर्स को क्लीन करता है। नींबू में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होने की वजह से ये स्किन को डीपली क्लीन करता है, जिससे आपके स्किन पे अंदर से निखार आता है। तो आपको मलाई में आधे से एक चम्मच नींबू का रस इसमें ऐड करना है। फिर हमें चाहिए बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। आपको आधा चम्मच इसमें ग्राम फ्लोर यानी कि बेसन ऐड करना है। तो सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और गाइज़ अगर आप मेरी लेटेस्ट वीडियो हमेशा देखते रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपडेट करूं तो उसकी नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो हम जो इसमें अपना लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे वो है सैंडलवुड पाउडर यानी कि चंदन पाउडर। आधा चम्मच आपको चंदन पाउडर इस ऐड करना है। करने में थोड़ा सा थिक लग रहा है तो आप एक सा एक या दो टेबलस्पून दूध इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल भी आपको थिक नहीं रखना है, थोड़ा सा इसको पतला रखना है जो चेहरे पे अच्छे से अप्लाई हो सके। ये DIY आपको रात को सोने से पहले use करनी है। सबसे पहले अपने चेहरे को अच्छे से फेस वॉश से क्लीन कर लेना है। उसके बाद इस सारे पेस्ट को अपने चेहरे पे अप्लाई करना है पाँच से दस मिनट तक। आपको अच्छे से अपने चेहरे की मसाज करनी है, क्योंकि ये स्किन पॉलिशिंग का काम भी करेगा, चेहरे पे ग्लो शाइन लेकर आएगा। जो भी चीज़ें इसमें ऐड की है वो आपके दाग धब्बों को भी रिमूव करेगी और जो विंटर की वजह से सन टैन हो गई है और फेस के ऊपर जो ड्राइनेस हो जाती है ये उसको बहुत ईजिली रिमूव करेगा। तो पाँच दस मिनट के लिए आपको इसको चेहरे की मसाज करनी है। उसके बाद आपको दस मिनट के लिए आपको एज it is he face पे इसको लगा रहने देना है। तो उसके बाद आपको गुनगुने पानी से इसको वॉश करना है, क्योंकि मलाई है थोड़ी सी स्टिकी हो सकती है तो ठंडे पानी से नहीं निकलेगी। तो ल्यूक वार्म वाटर जो आप अच्छे से सहन कर सको उतने पानी से चेहरे को वॉश कर लेना है। अगर फिर भी आपको लगे कि बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट हो रही है या आपको लग रहा है कि थोड़ा स्टिकी हो रहा है, तो बहुत माइल्ड सा आप जो भी फेस वॉश use करते हैं थोड़ा सा हाथ में ले चेहरे को आप वॉश कर लेना। तो ये प्रक्रिया जो है, ये जो DIY है आपको मॉर्निंग में इसको नहीं use करना आपको।
रात को ही use करनी है।
अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, डल है, तो आप डेली इस DIY को use कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप एक दिन छोड़ के भी इसको use कर सकते हैं। ये कोई भी स्किन टाइप के लोग इसको use कर सकते हैं, चाहे आपकी स्किन ड्राई है या ऑयली है। रिमूव करने के बाद आपको अपने चेहरे पे शाइन भी नज़र आएगी और बहुत अच्छा ग्लो भी नज़र आएगा। अगर कंटिन्यू आप इस DIY को एक हफ्ते तक use कर लेते हो तो चेहरे का जो निखार है वो दो गुना हो जाएगा। सो, इस वीडियो के रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो, कुछ भी पूछना है आपको, तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। I hope guys आपको मेरी आज की सिंपल सी DIY अच्छी लगी होगी। सो, मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट ईजी सी DIY के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।